तो आज हम सीखने वाले हैं कैसे करते हैं अपने विंडोज़ 11 के अंदर अपने फ़ोन को मिरर। तो मिरर बेसिकली कुछ नहीं, आपके जो फ़ोन का डिस्प्ले होगा वो आपके पीसी में दिखाया जाएगा। एंड ये चीज़ होती थी कनेक्ट ऐप से, जो कि अभी विंडोज़ 11 में अवेलेबल नहीं होता। तो इस चीज़ को फिक्स करने के लिए सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं यहाँ पे कि हमारे पास कनेक्ट ऐप है कि नहीं। तो सर्च बार पे जाके हम कर लेते हैं यहाँ पे सर्च कनेक्ट एंड जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कोई भी कनेक्ट वाला ऑप्शंस नहीं आ रहा। मोर ओवर आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे दिख रही है बट कनेक्ट का जो ऐप है वो यहाँ पे आपको दिख नहीं रहा। तो फ़िलहाल के लिए हम यहाँ पे कुछ नहीं कर सकते हैं तो यहाँ पे हमका जो कि कनेक्ट ऐप है वो करना पड़ेगा फिक्स। तो यहाँ पे आपको चले जाना है सिंपली अपने सेटिंग्स पे, देन आपको यहाँ पे जाना है। तो यहाँ पे अपना जो सेटिंग्स है यहाँ पे कर लेते हैं क्लिक एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हो यहाँ पे भी आप चाहे तो सेटिंग सर्च करके खोल सकते हो। तो एक ही बात है, आप चाहे वहाँ से भी खोलो या यहाँ से खोलो। बाकी आपको यहाँ पे जाना है अपने ऐप्स पे, देन ऐप्स पे जाने के बाद आपको यहाँ पे जाना है ऑप्शनल फीचर्स, देन आपको यहाँ पे जाना है ओके तो यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हैं व्यू फीचर्स पे आपको करना है क्लिक, देन आपको यहाँ पे सर्च करना है कनेक्ट। तो बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिख रही होगी, आप चाहे तो सर्च कर सकते हैं या फिर स्क्रॉल करके भी ढूंढ सकते हैं। तो हम कहाँ पे सर्च कर लेते हैं, तो वायरलेस डिस्प्ले आपको यहाँ पे करना है सेलेक्ट एंड यहाँ पे आ चुका है वायरलेस डिस्प्ले। तो कर लेते हैं इस पर क्लिक एंड नेक्स्ट। तो ये हमारा जो है कनेक्ट सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करेगा एंड यहाँ पे हमने कर लिया है वायरलेस को इंस्टॉल। तो थोड़ा सा टाइम लेगा, एक बार आपका यहाँ पे इंस्टॉल हो जाए तो आपका कनेक्ट वाला ऑप्शंस भी अवेलेबल हो जाएंगे। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आ चुका है अपना जो कि इंस्टॉल हो चुका है एंड यहाँ पे भी वायरलेस डिस्प्ले वाला दिख रहा है। तो सिंपली आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पे अपने जो कि वायरलेस डिस्प्ले होगा वहाँ पे आपको सर्च करना पड़ेगा अपने सर्च बार पे एंड यहाँ पे लिख लेते हैं कनेक्ट। तो जैसे कि कनेक्ट लिख रहे हैं यहाँ पे आ, हमको यहाँ पे इस बार कनेक्ट का ऑप्शन दिख रहा है, तो इसको कर लेते हैं हम ओपन। तो सिंपली आप ओपन करने के लिए इस पर क्लिक कर सकते हैं एंड यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आपको दिख जाना चाहिए कनेक्ट ऐप का। तो यहाँ पे कर लेते हैं कनेक्ट को ओपन। जैसे कि आप देख रहे हैं अब यहाँ पे अपना जो कि कनेक्ट का ऐप है वो खुल चुका है एंड डेस्कटॉप का नाम यहाँ पे दिख रहा है, बिल्कुल रेडी है कनेक्ट करने के लिए। एंड यहाँ पे आप चाहे तो अपने कोई भी डिवाइस से कनेक्ट कर सकते हैं। तो पहले आपको यहाँ पे जो कि सेटिंग्स होती है कनेक्शन की प्रोजेक्शन सेटिंग्स यहाँ पे आपको खोलनी पड़ेगी एंड थोड़े चेंजेस लाने पड़ेंगे अपने पीसी पे।
तो प्रोजेक्शन सेटिंग्स पे आपको जाना है एंड जाने के बाद इसको ओपन, देन आपको यहाँ पे करना है अपने जो कि सेटिंग्स है कुछ इस प्रकार से, जैसे कि यहाँ पे some Windows and Android device can be projected लिखा आ रहा है एंड वगैरह वगैरह। तो इस वाले ऑप्शन को जो कि आपका ये वाला ऑप्शन है उसको आपको करना है एनेबल अवेलेबल एवरीवेयर। देन आपको आस्क, तो इस वाले को आप चाहे तो ये भी कर सकते हैं सिक्योर नेटवर्क्स पे, जिससे आपका सिक्योरिटी बढ़े, या फिर आप डिफ़ॉल्ट एवरीवेयर का भी कर सकते हैं। बट यहाँ पे नेक्स्ट वाले पे जाते हैं तो यहाँ पे ask to project to this PC, तो जब भी आप करेंगे वहाँ पे कोई भी डिवाइस से कनेक्ट तो वहाँ पे एक रिक्वेस्ट आएगा, उस पर आप कर सकते हैं इसको सेटिंग। एंड पिन के लिए आपको पूछा जाए तो आप चाहे तो पिन लगा सकते हैं फर्स्ट टाइम के लिए, या फिर हमेशा के लिए जब भी आप चाहे कनेक्ट लगा सकते हैं। तो ऐसा कुछ सेट कर, कर सकते हैं आप चाहे तो। एंड करने के बाद आपको यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हो ये ऑलवेज ऑफ पे आपका ये नीचे बंद हो जाता है एंड ये आपका जो है पीसी नेम है। तो ये सब चीज़ें हैं, यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको अवेलेबल दिख रही है, तो उसके हिसाब से आप इसको कर सकते हैं सेट। देन आपको सेट करने के बाद सिंपली कर लेना है अपने कोई भी डिवाइस को रेडी एंड जैसे कि आपको यदि नेम दिख जाएगा उसके डिवाइस में, आप उसको यूज़ कर सकते हैं बहुत ही ईजीली। तो यहाँ पे हम चले जाते हैं अपने डिवाइस पे एंड देख लेते हैं। तो फ़िलहाल के लिए आ, हम यहाँ पे ला चुके हैं अपना फ़ोन एंड जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे, यहाँ पे इसका यहाँ पे आ, बहुत ही ईजीली आपको यहाँ पे स्क्रीन शेयरिंग के लिए ऑप्शन दिख जाता है, जो कि इसका मिरर शेयर ऑप्शन है, यहाँ पे डायरेक्टली दिख रहा है हमको यहाँ पे। अगर आपका इस प्रकार से है तो आप इस पर क्लिक कर सकते हैं एंड करने के बाद यहाँ पे आप उसको नेम चूज़ करके आप स्क्रीन शेयर कर सकते हैं। बट अगर आपका ऐसा नहीं है, आपका कोई और डिवाइस है, तो उसका भी ऑप्शन हम आपको अभी बताएंगे। तो फिलहाल के लिए जैसे कि आप देख पा रहे हैं मिरर शेयर का ऑप्शन आ रहा है, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर लेना है एंड करने के बाद आपको यहाँ पे नेम्स दिखाया जाएगा कि किसके साथ आपको यहाँ पे कनेक्ट करना है, तो आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना है जो भी आपका यहाँ पे डिवाइस का नाम है। तो फिलहाल के लिए यहाँ पे दूसरे डिवाइस पे भी हम आ जाते हैं। सपोज़ आपका एकदम डिवाइस अलग है एंड यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से दिख रहा होगा, तो आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सेटिंग्स पे जाना है, मोर पे जाना है एंड मोर पे जाने के बाद आपको वायरलेस डिस्प्ले का भी ऑप्शन यहाँ पे दिख जाना चाहिए। तो वायरलेस डिस्प्ले पे क्लिक कर लेना एंड यहाँ पे आपको जैसे कि देख पा रहे हो यहाँ पे कनेक्टेड करके दिखा रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पे कनेक्ट करके आपको दिखाया। तो इस पे कर लेना है आपको क्लिक एंड यहाँ पे करने के बाद आपका ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाना चाहिए। तो ऐसे करते हैं अपने डिवाइस को कनेक्ट। तो आशा करता हूँ आपको सब कुछ समझ आ गया होगा।